इसके कितने लाल सलोने सीमा पर छिन जाते है गुरू गोविंद जी के बेटे दीवारों में चिन जाते है जांसी की रानी लड़कर रजधानी मिटवा देती है पन्ना धाई वफादारी में बेटा कटवा देती है मंगर मांते आजादी का परवा ना हो जाता है उद्दम डायर सेबदले को दीवा ना हो जाता है खास फूस की रोटी खाकर राना नहीं लड़े थे क्या बंदा बैरागी के सरपर हाथी नहीं चड़े थे क्या वीर हकीकत राई धर्म की खातिर मरते देखे है वीर हकीकत राई धर्वी हातीर मरते देखे है रुसी ददीची भी अपनी हड़ी अरपन करते देखे है हड़ी रानी सीस काटकर थाली में रख देती है ये गाथा उनको सूरज की लाली में रख देती है 62 के चीनी हमले ने भारत की आखे खोली थी 62 के चीनी हमले ने प्रत की आखे खोली थी जो वाई वाई गाते थे उनके हाथों में रेक गोली थी तब पूरी दुनिया दर्सक थी गांधी का देश सकेला था हमने दिल पर पत्थर रखकर गद्दारी का गम जेला था वो हमला पंचसील वाले अर्मानों का दील छिल गया वो सदमा चाचा नहिरुजी के जीवन को ही लिल गया हमने उस दिन जाना कमजोरी की उकात नहीं होती जो बिखशा में मिल जाती है कोई सोगात नहीं होती तब दिल्ली ताकतवर होती तो चीन नहीं लड़ सकता था फिर मान सरोवर पर चिन्नी जंडा कैसे गड़ सकता था जिनके बाजू में ताकत है आजादी उनकी होती है दुर्बलता के दामन में तो केवल लाचारी सोती है यहां सिवाची नेमा जैसा मान दिया था गोहर कोवी कोद पड़ी थी यंगारों में यहां पदमीनी जोहर कोवी हमने सागर की लहरों पर अपने पत्थर तिराये थे हमने रावन के घर जाकर अपने पवरुस दिखलाये थे सीता जी के सत के आगे दर्ती को भटते देखा था राम धनुस के दर के आगे सागर को हटते देखा था हम इतियास बदलने निकले तो भुगोल बदल जाता था और हमारा स्याम कनईया नागों के फन पर गाता था हम प्रतीबण्दों को सहलेंगे हम जोपडियों में रह लेंगे हम भारतीय अतनमन धन से आशू पीडा को सहलेंगे लेकिन भारत स्वादिन रहे हम भुख प्यास सब बाटेंगे आजादी नहीं रहेंगी तो क्या वईभव को हम चाटेंगे हमने विस्फोट किये जिससे कल दिल्ली नलाचार रहे वो इटो का उत्तर पत्थर से देने को तयार रहे